भाई इमेजिन करो वो इमरजेंसी सिचुएशन जिसमें आप अपनी कार में हो गए स्टक, गाड़ी में लग गई आग, चारों तरफ आग है गाड़ी में और आप अपनी गाड़ी से बाहर निकल ही नहीं पा रहे हैं, गाड़ी गाड़ी में स्टक हैं। या इतनी बारिश है, पूरी जगह Water लॉगिंग है और आपने अपनी गाड़ी घुसा दी उसमें और गाड़ी में पूरा पानी भरने लग गया और गाड़ी ड्राउन करने लग गई, डूबने लग गई। क्या करोगे? ये सिचुएशन सोच के ही दिल दहल जाता है। और आपको पता है डेली के डेली सुनने में आ रहे हैं ऐसे केसेस, आपको इक्का दुक्का आपको सुनने में रोज के रोज मिलेंगे ही मिलेंगे इंडिया में। अब जैसे मानसून का टाइम चल रहा है, कितने केसेस आ गए यार के ट्रैवल कर रहे हैं लोग गाड़ी पे और वो डूब गए, मतलब फ्लाई अंडर पास में जा रहे हैं, पूरी Water लॉगिंग है गाड़ी, मतलब फॉर what ever reason उन्होंने गाड़ी घुसा घुसा दी अंदर और डूब गए, पैसेंजर्स बाहर ही नहीं निकल पाए यार, सफोकेट हो गए अंदर ही, डूब गए। गाड़ी में आग लगने के कितने केसेस डेली सुनने को मिलते हैं, लोग बाहर ही नहीं आ पाते हैं यार। इससे पहले वो बाहर आ पाए, कुछ सोच पाए, पूरी गाड़ी जल के तहस नहस हो जाती है। बिल्कुल दिल दहला देने वाला मंजर होता है। और ऐसा क्यों हो रहा है? मतलब डिकेड से गाड़ियां आ रही है, मतलब सौ साल मैं बोलूँगा, सौ साल से गाड़ियां आ रही हैं, अभी तक ये प्रॉब्लम क्यों नहीं सॉल्व हो पाई? इसी के बारे में मैं आज बात करने वाला हूं। मैं बताने वाला हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है और क्या वो इनोवेशंस करी जा सकती हैं जिससे ये सिचुएशन जो है वो प्रिवेंट करी जा सके। So hello everyone and welcome back to the channel, this is your friend Abhishek and you are watching Munda Top Notch. तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो चलो बात करते हैं, जब भी इस तरह का कोई इंसिडेंट होता है फायर या ड्राउनिंग से रिलेटेड, तो ये फैटेलिटी जो है इतनी क्यों होती है, मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम लोग क्यों बाहर नहीं आ पाते हैं? रीज़न नंबर वन, सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है कि यार ये जो आपका डोर जो है ना वो जैम हो जाता है, क्योंकि आपकी गाड़ी में अगर आग लगी है या पानी में जा रही है तो जितने भी सेंसर्स हैं, बैटरी से एक तो कनेक्शन कट ऑफ होता है या वायरिंग जाती है जल। तो होता क्या है कि आपका डोर जो है, चारों डोर्स वो हो जाते हैं जैम, क्योंकि उनके पास पावर ही नहीं मिल रही है तो वो ओपन ही नहीं हो पाते हैं। पावर विंडोज ये हो जाती है जैम, क्योंकि पावर कट ऑफ हो गया, अब ये नीचे नहीं आ सकती है। सीट बेल्ट, सीट बेल्ट देख रहे हो जो हुक होता है जो अंदर जाके फंसता है, वो भी अब क्योंकि सेंसर बेस्ड होता है, ये भी जैम हो जाती है, खुलती ही नहीं है, वो बटन वर्क ही नहीं करता है, क्योंकि मोस्टली सीट जो है वो सेंसर बेस्ड ही होती है। अब इसकी वजह से होता क्या है कि जो भी पैसेंजर है, एक तो सीट बेल्ट पहन के बैठा वो फंस गया वहां पर, बाहर जाने का कोई जरिया ही नहीं है, शीशे आपके नीचे नहीं हो रहे, दरवाजे खुल ही नहीं रहे हैं, तो अंदर ही जो है ना पूरा जो गाड़ी जो आपकी एक मौत का घर बन जाता है यार। मतलब ये सिचुएशन ऐसी है, मंजर ऐसा है कि सोच के ही डर लगता है कि किसी के साथ भी ऐसा ना हो। बट जो लोग अंदर फंसे होते हैं उनकी हालत देखो यार क्या होती होगी। और ना इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की जगह हमें गाइडलाइन क्या दी गई है, हमें क्या बोला गया है कि अपनी गाड़ी में सीट बेल्ट कटर रखो। मतलब एक कटर होता है जो बेसिकली अगर इन केस आपकी सीट बेल्ट स्टक हो जाती है तो आप अपनी सीट बेल्ट को काट सको। अपनी गाड़ी में हथौड़ा रखो, हैमर रखो, ताकि ऐसी सिचुएशन में आप गाड़ी के शीशों को तोड़ पाओ। अपनी गाड़ी में फायर एक्सटिंग्विशर का जो छोटी स्प्रे आती है, आपने देखा होगा टैक्सीज वालों ने जो सीएनजी गाड़ी पे चल रहे होते हैं, एलपीजी पे चल रहे होते हैं, उन्होंने रखी होती है, वो रखो अपनी गाड़ी में, ताकि उससे आप जो है आग को बुझा पाओ। ये हमें गाइडलाइन दी गई है। अब सोचो कितनी दिमाग वाली गाइडलाइन है। जब भी बंदा यार अंदर इस सिचुएशन में फंसा होता है, दिमाग काम करना बंद कर जाता है, इतनी पैनिकनेस हो जाती है कि आप, आपके पास सोल्यूशन होते हुए भी आप उसको यूज नहीं कर पाते हो। यार आग लगती है एकदम से ही, विद इन अ मिनट पूरी गाड़ी झुलसा देती है। आप कैसे कैसे हम इमेजिन कर सकते हैं कि ड्राइवर, को ड्राइवर, पैसेंजर जो है वो उस सिचुएशन में इतना काम हो के अपने माइंड को चला पाएगा। मैं बताऊंगा अटर नॉनसेंस है दिस इज, ये पॉसिबिलिटी ही नहीं है। और कितने लोग रखते हैं यार बताओ, आप मुझे बताना, जितने भी भाई मेरे सब्सक्राइबर हो, आप लोगों में से कितने लोगों ने ये, अ, seatbelt cutter, हैमर या फायर एक्सटिंग्विशर अपनी गाड़ी में रखा हुआ है? मुझे नहीं लगता यार एक या दो परसेंट से ज़्यादा किसी ने रखा। अब ना मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ ट्रेन्स का, रेलगाड़ी का। ट्रेन्स क्या यार जो ब्रेकिंग मैकेनिज्म है उसको बनाया गया है फेल सेफ मैकेनिज्म। जब भी ना उसमें इत-, ऐसी टेक्नोलॉजी यूज़ करी गई है कि जब भी ट्रेन में कुछ भी प्रॉब्लम होएगी, उसकी टेक्नोलॉजी रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है उसके पूरे सिस्टम में, ऑटोमेटिकली वो ब्रेक लग जाती है। That is it smart default. मतलब स्मार्ट डिफॉल्ट क्या है कि जब भी पावर नहीं आई या कोई भी सिस्टम फेलियर हो गया तो उस केस में ब्रेक लग जाएगी, ना कि ब्रेक फेल होएगी। स्मार्ट डिफॉल्ट। और हमारे यहाँ गाड़ियों में क्या टेक्नोलॉजी है कि जब भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम होगी तो ब्रेक फेल हो जाएगी, ताकि बंदा जो है और जाके कहीं पे टक्कर ही मारे वो। ये टेक्नोलॉजी पता नहीं क्यों जितनी भी कार कंपनीज है, मैन्युफैक्चरर है, जो टेक्नोलॉजीज हैं उसको गाड़ी में क्यों नहीं लेके आए, मुझे मतलब मेरे को इसका आंसर नहीं है, सोच के मेरे को बहुत आश्चर्य होता है। तो आज इसी के बारे में बात करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें जो हैं हमारी गाड़ी की टेक में एज ए सेफ्टी होना बहुत ज़रूरी है, ताकि ये सिचुएशन जो है प्रिवेंट करी जा सके। और ख़ास तौर से यार इंडियन इन्वायरमेंट में हमें पता है यार छः से आठ महीने या इतनी भीषण गर्मी रहती है इंडिया में, फायर के इंस्टेंसेस वैसे ही बहुत ज़्यादा होते हैं, और उसके बाद मानसून टाइम में आपने देखा हो कितनी बाढ़ आती है और कितनी ही वाटर लॉगिंग होती है। तो इस तरह की technology specially in Indian cars होना बहुत ज़रूरी है ताकि इन सिचुएशन को प्रिवेंट किया जा सके। तो चलो अब बात करते हैं सॉल्यूशन की। मैं अपने हिसाब से आपको कुछ पॉइंटर्स बता रहा हूँ जो कि मुझे लगता है कि जितने भी ये कार मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको इसको as a safety, technology enhancement की तरह गाड़ियों में ले आना चाहिए। इनफैक्ट मैं गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि उनको भी पुश करना चाहिए कि इस तरह की टैक्स जो है हमारी कार्स में हो, अदरवाइज वो आने ही ना दी जाए इन फ्यूचर। मतलब इसको मैंडेटरी कर देना चाहिए, क्योंकि यार लाइफ फर्स्ट, ये, ये चीज़ें ऐसी हैं जो आपकी ज़िंदगी बचा सकती हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहले बात करते हैं वाटर प्रूफिंग की।
हमने देखा होगा यार, आजकल हम मोबाइल भी खरीदते हैं यार, वो भी वाटर प्रूफ होते हैं यार। आप आधा घंटा उनको पानी में रख सकते हैं, कितने मीटर की उनकी होती है I P sixty seven, sixty eight rating होती है। उसी तरह से गाड़ी के जो की सेंसर्स हैं, बैटरी कंपार्टमेंट है और जो की एरियाज हैं जो कि बेसिकली सिग्नल्स पे मैनेज कर रहे हैं, आपकी इलेक्ट्रिसिटी पे मैनेज कर रहे हैं, उसकी जो है वाटर प्रूफिंग होनी चाहिए। ये करी जा सकती है, इसको होना चाहिए। इसकी ना होने की वजह से होता क्या है, तो मूवमेंट आपकी गाड़ी गई पानी में, बैटरी आ जाती है पानी के कॉन्टैक्ट में और शॉर्ट सर्किट हो जाता है इमीडिएटली, एकदम से पावर लॉस, सारे सेंसर काम करना हो जाते हैं बंद। तो ये तो इमीडिएटली वाटर प्रूफिंग कर देनी चाहिए। नंबर दो पे बात करते हैं फायर प्रूफिंग की। जिस तरह से हम कह रहे हैं कि ये key components, electrical components, battery compartment water proof होना चाहिए, उसी तरह से इनको फायर प्रूफ मटेरियल से भी बनाना चाहिए। अब उनका कंपार्टमेंट जो है फायर प्रूफ रखा जाए, वायरिंग जो है, वायरिंग की जो आउटर लेयर है that should be fire proof, या इस तरह के मटेरियल को यूज करें ताकि फायर को बहुत ज़्यादा विथ स्टैंड कर पाए, इमीडिएटली जो है वायरिंग नहीं जले। अब बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री जो है, हम बात कर रहे हैं स्मार्ट डिफॉल्ट्स की। जैसे मैंने आपको ट्रेन का एग्जांपल दिया कि उसमें स्मार्ट डिफॉल्ट क्या होता है, सिस्टम फेलियर के टाइम पे ब्रेक ऑटोमेटिकली लगती है, ना कि ब्रेक फेल होती है। उसी तरह से ही गाड़ियों में जो है ना स्मार्ट डिफॉल्ट ये होना चाहिए कि सिस्टम फेलियर, आपका सिग्नल नहीं आ रहे, सेंसर्स खराब हो गया, उस केस में डोर जो है वो ऑटोमेटिकली अनलॉक स्टेट में जाने चाहिए, ना कि वो लॉक्ड रहने चाहिए। सीट बेल्ट जो है वो अनलॉक होनी चाहिए, ना कि वो लॉक रहनी चाहिए। इनको इस तरह से डिजाइन करना चाहिए कि जो लॉकिंग मैकेनिज्म है ये वर्क करे पावर से, and when there is a no power, power is totally cut off, system failure, ये बेसिकली वर्क ना करें, which mean smart default should be कि ये ऑटोमेटिकली अनलॉक हो गए, इस तरह से होना चाहिए। हमने उल्टा कर रखा है। इसी पॉइंट में मैं ऐड करता हूँ पावर विंडोज का स्मार्ट डिफॉल्ट। यार इसका स्मार्ट डिफॉल्ट भी ना रोल डाउन होना चाहिए, ना कि रोल्ड अप, समझ रहे हो। जैसे ही सिस्टम फेलियर आया, सिस्टम फेलियर के केस में, फायर डिटेक्शन के केस में, वाटर लॉगिंग डिटेक्शन के केस में आप ऐसे सेंसर लगा सकते हो जो कि डिटेक्ट कर लेंगे इमीडिएटली। उस केस में विंडो जो है ऑटोमेटिकली रोल डाउन हो जानी चाहिए, इजीली करा जा सकता है यार। हमारे इवन फ्लैट्स वगैरह में भी यार सेंसर्स लगे होते हैं, आपने देखा होगा जो फायर को, स्मोक को डिटेक्ट करते हैं, या कई जगह शिप आपकी बोट्स ऐसी बनाई जाती हैं कि जब वो डूब रही होती हैं तो ऑटोमेटिकली वो रेस्क्यू को, रेस्क्यू ऑपरेशंस को ट्रिगर कर देती हैं कि किस तरह से जो है लाइफ सेविंग बोट जो ऑटोमेटिकली डिप्लॉय हो जाती है साइड्स में। नंबर फोर, Water स्प्रिंकलर, ये भी यार गाड़ी में इजीली ऐड किए जा सकते हैं इन केस ऑफ फायर। तो बेसिकली यार आपने देखा होगा हमारी गाड़ी में एक अलग से कंपार्टमेंट होता है, पानी को हम स्टोर करते हैं फ्रंट और बैक वाइपर के लिए, वॉशर होता है उसमें, तो उसको चलाने के लिए कि भाई स्क्रीन को, विंड स्क्रीन होगी या बैक स्क्रीन होगी, उसको क्लीन करने के लिए। उसी तरह से मुझे लगता है कि एक reserve storage, water storage compartment होना चाहिए जो कि उस Water को यूटिलाइज करे इन केस ऑफ फायर। जब भी गाड़ी में आग लगे, गाड़ी के एडिशनल सेंसर डिटेक्ट करे कि this is a situation of fire, automatically पूरी गाड़ी में स्प्रिंकलर स्टार्ट हो जाए।
यार हमारे फ्लैट्स में भी ऐसा ही होता है होता है ना, फायर सेफ्टी मैकेनिज्म, आग लगती है स्प्रिंकलर चल जाते हैं, ऑफिसेज में भी ऐसा होता है, तो एक गाड़ी में हम क्यों नहीं कर सकते हैं यार, ये होना बहुत ज़रूरी है। नंबर फाइव बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑटोमेटिक फायर एक्सटिंग्विशर। गाड़ी में हमें अलग से कैरी करने की ज़रूरत नहीं है जिसे हम चला ही ना पाएँ। मोस्टली गाड़ियों में जो आग लगती है, जो स्टार्ट होती है, वो होती है इंजन बे एरिया से। तो इंजन बे एरिया में ही आपके पास ऑटो फायर एक्सटिंग्विशर लगा होना चाहिए। द मोमेंट फायर स्टार्ट हुई, इमीडिएटली आपकी कोई भी सेंसर्स डाउन नहीं होते। द मोमेंट गाड़ी ने हीट डिटेक्ट करी, फायर डिटेक्ट करी, आपका जो वो सेंसर है जो कि ऑटोमेटिकली फायर एक्सटिंग्विशर को इनेबल करेगा, वो एक्टिव हो जाना चाहिए और, और फायर एक्सटिंग्विशर जो है वो पूरी आग को बुझा देना चाहिए। ये सबसे फर्स्ट लाइन ऑफ कंट्रोल होना चाहिए ताकि आग बढ़ी बढ़े ही ना आगे, पहले लेवल पे ही वो उसे कंट्रोल करा जा सके। Just like automatically water sprinkler, ये हमारे पास ये ऑटोमेटिक फायर एक्सटिंग्विशर होना बहुत ज़रूरी है। अंदर मत दो, चाहे अगर आपको लगता है कि उसकी वजह से जो पूरा पाउडर सा निकलता है बंदा चौक कर सकता है, अंदर मत दो, इंजन बे एरिया में दो ताकि इंजन की फायर को इमीडिएटली सीज डाउन करा जा सके। चलो बात करते हैं आखिरी पॉइंट की, सिक्स पॉइंट की, automatically windows and door ejection system. Automatically ना दो, चाहे आप भले ही मैनुअली ऑप्शन दे दो, बट ये होना चाहिए। मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। आपने देखा होगा, मूवीज़ में भी देखा होगा कि जो फाइटर प्लेन्स होते हैं, जब भी वो फ्लाई कर रहे होते हैं और उनका प्लेन क्रैश होने वाला होता है, तो जो पायलट होता है वो क्या करता है, एक बटन प्रेस करता है और उसकी जो सीट होती है ऑटोमेटिकली वो इजेक्ट हो जाती है बाहर की तरफ और पैराशूट से वो लैंड कर जाता है। प्लेन उसका हो जाता है क्रैश डैमेज, बट उसकी जान बच जाती है। ऑन ए सिमिलर लाइन गाड़ियों में मुझे लगता है कि door ejection system, windows ejection system होना चाहिए। मतलब इन केस ऑफ इमरजेंसी आपके पास एक ऑप्शन होनी चाहिए, या तो आप उसको लीवर को पुल कर दिया आपने या कोई बटन प्रेस किया और जो आपके डोर जो है वो बेसिकली बाहर हो गए, ऑटोमेटिकली डिसमेंटल हो गए ताकि आप इमीडिएटली भाग पाओ। या कोई एक ऐसा मैनुअल ओवरराइड बटन दिया गया है जिसे आपने प्रेस किया और आपके डोर्स हो गए ऑटोमेटिकली इजेक्ट, या विंडोज जो है वो ऑटोमेटिकली ब्रेक डाउन हो गई और वो इजेक्ट हो गई। मतलब बेसिकली बंदे को, पैसेंजर्स को, ड्राइवर को, को ड्राइवर को बाहर निकलने के लिए समय मिल पाया, वो अंदर ही नहीं दब के रह गया। अब मुझे नहीं पता इसकी फिजिबिलिटी कितनी है या नहीं है, बट मुझे लगता है जब वो एरोप्लेन्स की टेक में कर पाए हैं तो कार की टेक में भी ये कर पाने चाहिए। I know कॉस्ट बढ़ेगी इससे, but at least maybe higher and safer cars में दें ये, बट ये होना चाहिए। सेफ्टी फर्स्ट अप्रोच होनी चाहिए, मैं हमेशा बोलता हूँ, भले ही आपको थोड़े से पैसे एक्स्ट्रा लगाने पड़ रहे हैं, आपकी जान है तो जहान है गाइस। तो दोस्तों आप सब बताना है, जो भी मैंने आपको पॉइंट्स बताया आप उससे एग्री करते हैं नहीं करते हैं, या अगर आपको लगता है कोई और एडिशनल पॉइंट्स हैं जो हमारी कार टेक में होने चाहिए ताकि जो हमारी कार जो है वो आने वाले समय में और भी सेफ हो जाए। तो आप मुझे कमेंट करके बताना, I will be interested to know. तो दोस्तों अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को दे देना थम्स अप, शेयर कर देना अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली से, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, ताकि मेरी आने वाली जो भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास ईजिली पहुंच जाए। तो चलो अब मैं आपको मिलता हूं अगली वीडियो में। Till then it's your friend Munda Top Notch signing off. Happy riding and have a safe journey if you travelling guys. जय हिंद, जय भारत।